स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. देखिए आज हम बताने वाले हैं, आज का टॉपिक हमारा है CITIZENSHIP, ठीक है। आज हम इसको कवर करेंगे एक अच्छे से तरीके से, ठीक है। क्या-क्या इसमें फैक्ट्स रहते हैं और क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और किस तरीके से क्वेश्चंस बन सकते हैं, उसको हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। देखिए CITIZENSHIP की अगर मैं बात करूं तो इसका सीधा-सीधा शब्दायिक अर्थ होता है नागरिकता, ठीक है। सो क्या होता है, देखिए मैं बात करता हूं, हम ले चलते हैं कब, पार्टीशन के टाइम पे। क्या था पार्टीशन से पहले, क्या हुआ था बिफोर पार्टीशन, हम्म, इंडिया जो कहलाता था वो क्या कहलाता था, ब्रिटिश इंडिया। ये आपको पता होगा, इंडिया जो कहलाता था वो ब्रिटिश इंडिया। ब्रिटिश इंडिया क्यों कहलाता, मैं दिखा देता हूं एक, एक हल्का सा मैप बना के, एक सेकेंड रुक जाइए, ठीक है। ये रहा, ये जो पार्ट दिख रहा है, ठीक है ना, ये मैंने बनाया है। देखिए पहले क्या, ये पूरा पूरा पोर्शन क्या कहलाता था, ब्रिटिश इंडिया। लेकिन जब भाई पार्टीशन हुआ, पार्टीशन के बाद क्या हुआ, ये जो हिस्सा कहलाने लगा पाकिस्तान, ठीक है ना, और बाद में ये जाके क्या कहलाने लगा, इस पाकिस्तान या बांग्लादेश, ठीक है, और ये सिर्फ इंडिया, ठीक है। तो ये चीज हमें पता है। लेकिन पार्टीशन जब हुआ तो क्या हुआ था, लैक्स ऑफ माइग्रेंट, मतलब यहां पे माइग्रेट कर गए थे बहुत से इंडियंस, और साथ ही साथ इधर आए भी थे, ठीक है ना, क्योंकि क्या सरकार ने क्या उस समय डिक्लेयर करा था, जिसको जहां रहना है वो अपनी सहूलियत के हिसाब से इस समय क्या माइग्रेट करके रह सकता है, ठीक है, या उसका घर है या उसकी मेजोरिटी जहां है उस हिसाब से रह सकता है। पाकिस्तान इंडिया अलग हो गया, सेपरेट हो गया, ठीक है। सो अब भाई जब सेपरेशन हो गया, हमने पहले बाउंड्रीज के बारे में यूनियन एंड इट्स टेरिटरी को हमने डिक्लेयर कर लिया था पहले वाले पार्ट में, आपको पता। लेकिन जब हमारे पास union and its territory declare हो गई भारत की, तो भाई सिटीजन के लिए भी जब हमें जगह मिल गई तो अब उस जगह में कौन रहे, नागरिक। तो नागरिक की क्या आधारभूत, क्या आधारशिला होनी चाहिए, कैसे हम कहेंगे कि वो यस वो वहां का सिटीजन है। हर देश का अपना अपना सिटीजन है, कहीं पे डुअल CITIZENSHIP होती है, कहीं पे सिंगल CITIZENSHIP. इनकेस हमारे इंडिया में सिंगल CITIZENSHIP है, ये हमें पता है, हमारे इंडिया में सिंगल CITIZENSHIP है, ठीक है ना, ये हमें पता है। ओके, सो बात क्या कर रहा हूं मैं, देखिए यहां पे अब जब पार्टीशन हो गया, सो कैसे हम इंडिया वाले, हम इंडिया में जो रह रहे हैं वो कैसे कहलाएंगे, कौन सी डेट को मान के कि हाँ ये वाले जो हैं क्या है वो इंडिया के सिटीजन है या एलियन है। ये सब टर्म को समझने के लिए दो तीन चीज मैं लिख रहा हूं, इसको देख लो पहले। देखिए पर्सन, दूसरा है सिटीजन, तीसरा है माइनॉरिटी और चौथा है एलियन। देखिए अब मैंने लिखा ये चीज, इसको समझ लेते हैं। पर्सन क्या हो गया, चाहे वो एलियन भी हो सकता है, एलियन का मतलब वो जादू वाला एलियन नहीं, एलियन का मतलब होता है विदेशी, कोई भी बाहरी नागरिक जो हमारे देश में आके रह रहा हो या घूमने आया या रहे, रहे वो क्या कहलाता है, एलियन। सो ये पर्सन क्या हो जाता है, पर्सन क्या होता है, वो पर्सन तो कुछ भी हो सकता है, चाहे वो फॉरेनर हो चाहे वो इंडियन हो, ठीक है ना। तो वो पर्सन कहलाता है। तो ध्यान रखना पर्सन क्या होता है, कोई भी हो चाहे वो Article 14 को एंजॉय कर सकता है। इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है ना, इक्वलिटी बिफोर लॉ हम जब फंडामेंटल राइट पढ़ेंगे वहां इसको डीपली अच्छा से डिस्कस करेंगे। लेकिन पर्सन का अर्थ हो जाता है व्यक्ति, जिसको हम कहते हैं वो Article 14 को एंजॉय करता है। सिटीजन क्या हो जाता है? किसी देश का नागरिक। जैसे हम इंडिया के टर्म्स में अगर बात करें, इंडिया का नागरिक, देखिए यहाँ पे इंडिया का नागरिक कैसे बात होगी, एक होती है डेट ऑफ कमिटमेंट, जो कि क्या है 26 जैन 1950। ये एक तारीख भाई तय होगी। पहले क्या होता था, माइग्रेशन क्या होता था और अल्टीमेटली होते रहता था, जब पार्टीशन हुआ, जब मन उठा के इधर, जब मन उठा के इधर लोग आया जाया करते थे। सो इससे क्या हुआ भाई, सरकार को इसमें क्या दिक्कतें आने लगी कि ये तो जब हो अपनी मर्जी से क्या हो रहा है, माइग्रेशन हो रहा है। सो पता नहीं चल रहा है कि कौन सिटीजन किसका है, कौन सिटीजन किसका है। सो उसके लिए डेट ऑफ कमिटमेंट से सरकार ने कुछ नियम बना दिए कि बता दिया गया कि डेट ऑफ कमिटमेंट से पहले, ठीक है, जो माइग्रेंट मतलब जो भी व्यक्ति या तो पाकिस्तान से इंडिया आ चुका है या इंडिया से कोई पाकिस्तान गया है और फिर लौट के आया है, जो भी है इस डेट पे, अभी हम इसको डिटेल में कवर करेंगे एक एक पॉइंट को लेके, ठीक है ना। लेकिन अभी यहां पे जान लें डेट ऑफ कमिटमेंट, ठीक है, इसी, इसी डेट को आधार मान के यहाँ पे सिटीजन के लिए यहाँ पे कुछ लॉ नियम कानून बनाए गए कि वो ही सिटीजन कहलाएंगे, ठीक है। और दो ही चीज हमें समझनी है यहाँ पे, एक ऑफ डेट ऑफ कमिटमेंट के अकॉर्डिंग कैसे वो सिटीजन बन रहे हैं, और दूसरा है citizenship act of 1955, citizenship act of 1955। देखिए ये एक्ट इसमें क्या करता था, इसमें क्या होता था, पार्लियामेंट वही लॉ बनाएगी। अब, अब क्या पार्लियामेंट लॉ बनाएगी कि किस आधार पे वो इंडिया का सिटीजन होगा, ठीक है, क्या क्या, अम, नियम होने चाहिए, क्या क्या लॉ होने चाहिए। सो CITIZENSHIP अमेंडमेंट एक्ट ये बना दिया गया। सो इन दोनों चीजों को हमें पढ़ना है। एक तो सीधा सीधा जैसे ही पार्टीशन हुआ ये बता दिया गया कि भाई डेट ऑफ कमेंसमेंट ये है 26 जनवरी 1950, उससे पहले चाहे वो बाई बर्थ हो या फिर, अ, बाई बर्थ के बाद चाहे वो माइग्रेट कर रहा हो पाकिस्तान में, फिर इमिग्रेंट कर रहा हो, आ रहा हो, ठीक है ना। सो ये सब क्या है, ये पॉइंट वो बताएंगे कि वो इंडिया का सिटीजन है डेट ऑफ कमेंसमेंट से, ठीक है। और दूसरा है यहाँ पे हमें जो समझने वाली बात है वो CITIZENSHIP एक्ट है 1955, इसको हमें समझना है। अब मैं बात कर रहा हूं सिटीजन की। देखिए सिटीजन जो होगा वो क्या एंजॉय करेगा भाई, उसके पास Article 15 रहेगा, 16 रहेगा, 19 रहेगा, 29 रहेगा, 30 रहेगा, ठीक है। उसके बाद राइट टू वोट रहेगा, ठीक है, पोजीशन कोई होल्ड सक, कर सकता है, पोस्ट ले सकता है, ड्यूटीज हैं इसको फॉलो करना है, और भी कई बातें हैं, हम इसको डिस्कस करेंगे। और माइनॉरिटीज के पास केवल ट्वेंटी, 29 जो Article रहता है वो माइनॉरिटी, माइनॉरिटी मींस क्या हो जाती है भाई, जैसे पाकिस्तान की अगर बात करो तो हिंदू माइनॉरिटी है, इंडिया की बात करो तो मुस्लिम माइनॉरिटी है, सिख माइनॉरिटी है, बुद्धिज्म ये माइनॉरिटीज है, ठीक है, तो उनके अपने राइट हैं। अब एलियन में आ जाइए। एलियन में देखिए दो प्रकार के होते हैं, तो विदेशी की बात करूं, एक होता है फ्रेंडली एलियन और एक होता है एनिमी एलियन।
फ्रेंडली एलियन में आ जाते हैं, जैसे किसी कंट्री के साथ हमारे रिलेशन बहुत अच्छे, सपोज लाइक रसिया, ठीक है, वहाँ का कोई नागरिक यहाँ विदेशी एज ए टूरिस्ट हमारे यहाँ घूमने आया है, ठीक है, सो वो एंजॉय कर सकता है, सो वो क्या हुआ, हमारा फ्रेंडली एलियन होगा। और एनिमी एलियन होता है, जैसे देखिए पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ, वो सीधे सीधे वैसे तो एनिमी एलियन नहीं है, क्योंकि ऑफिशियली डॉक्यूमेंटेशन में ऑफिशियली ये इस तरीके से कहीं लिखा हुआ नहीं है that they Pakistan से, क्या Pakistan are the enemy of India, ऐसा कुछ मतलब मेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन एक केस समझ लेता हूँ हल्का सा, जैसे कसाब ने उस समय छब्बीस ग्यारह अटैक जो हुआ था, ठीक है, सो उसको बहुत टाइम के लिए क्या सजा नहीं सुनाई गई थी, ठीक है ना, क्योंकि भाई वो क्या है, हमारी कंट्री में कुछ नियम कानून ऐसे हैं, हर चीज चाहे वो एनिमी एलियन क्यों ना हो, उसको क्या पूरा फॉलो करके तब जाके लास्ट में उसको देखिए कई सालों बाद सजा सुनाई गई थी, ठीक है ना। तो एनिमी एलियन क्या हो जाता है, देखिए एनिमी एलियन जिससे सपोज लाइक वॉर की सिचुएशन हो, वो नागरिक हमारी कंट्री में हो, तो इसमें क्या हो जाता है, आर्टिकल 22 ये एंजॉय नहीं कर सकता। आर्टिकल 22 का मतलब क्या हो गया, protection against arrest and detention, ठीक है ना, करा जा सकता है इसे, ठीक है। So these are the points, these are the terminology that we are knowing here. And अब और इसको थोड़ा सा बेहतर समझने के लिए हम सिटीजन के क्या-क्या राइट हो सकते हैं उसको समझते हैं। हाँ, तो देखिए अब नेक्स्ट स्लाइड में मैंने क्या लिख रखा है यहाँ पे, right and privileges on citizen of India, ठीक है। लेकिन यही जो राइट है ये डिनाइज करता है क्या, एलियंस के लिए, भाई जो विदेशी है उनको ये राइट नहीं है, ठीक है। ये जितने राइट लिख रखे हैं मैंने, देखिए 15, 16, 19, 29, 30, ये क्या है, ये एक्चुअली में फंडामेंटल राइट्स हैं जो कि हम नेक्स्ट पार्ट जब कवर करेंगे वहाँ पे समझेंगे। जस्ट यहाँ को, यहाँ पे याद रखने के लिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है क्या क्या इसके सिविल और पॉलिटिकल राइट्स हैं हमारे सिटीजन के लिए, ठीक है ना। देखिए right against discrimination, race, caste, religion, sex और प्लेस, ठीक है, there should be no discrimination, okay. 15 article 16 में right to equality of opportunity in the matter of public employment, ठीक है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में क्या इक्वलिटी रहेगी। 19 में right to freedom of speech, expression, assembly, association, movement, residence, profession, ठीक है, ये सब रहेंगे। 19 ये सब हम डिस्कस करेंगे किसमें, फंडामेंटल राइट में अच्छा से। 29, 13 कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स, ठीक है ना, ये माइनॉरिटी में भी आ जाता है। 29 हमने अभी पढ़ा था। Right to vote in election Lok Sabha and legislative assembly, Lok Sabha और लेजिस्लेटिव विधानसभा, ठीक है ना, वोट का अधिकार है, सिटीजन की बात कर रहा हूं, लेकिन एलियंस को ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद right to contest for the membership of parliament and state legislature, भाई वो चुनाव भी लड़ सकता है, ठीक है ना, जो सिटीजन है इंडिया का वो क्या चुनाव भी लड़ सकता है पार्लियामेंट के पोस्ट के लिए या फिर स्टेट लेजिस्लेचर में मेंबर बनने के लिए, ठीक है ना। सो ये ध्यान रखेंगे। Eligibility to hold certain public offices, भाई कुछ पोस्ट है वो ले भी सकता है, जैसे president of India, vice president of India, supreme court, high court का जजेस, governor of state, attorney general of India, attorney general of state, so इस तरीके की कुछ पोजीशन को भी वो होल्ड करके रख सकता है। कौन? सिटीजन, not alien. भाई ये सिटीजन के लिए, हमारा जो भारत का नागरिक है उनके लिए ये राइट्स हैं, ये प्रिविलेजेस हैं, ठीक है। अब कुछ ड्यूटीज भी हैं क्या, जैसे देखिए ड्यूटी जो है 51 ए में है, हम वहाँ भी कवर करेंगे फंडामेंटल जो ड्यूटीज हैं। बस ये हल्का सा क्या क्या ड्यूटीज है मैं यहाँ पे ये हल्का सा लिख दिया है, जैसे टैक्स पे करना, ये सिटीजन का एक ड्यूटी है, जनरल ड्यूटी है। उसके बाद रिस्पेक्टिंग नेशनल फ्लैग या नेशनल एंथम, हमारे राष्ट्रीय गान या झंडे को रिस्पेक्ट प्रदान करना देना, तो ये हमारी ड्यूटी है, सिटीजन है, हम हमारे देश के नागरिक हैं, ठीक है। और डिफेंडिंग कंट्री, हमारे देश के लिए अगर जरूरत पड़े तो हम कैसे उसको डिफेंड कर सकते हैं, हमें रक्षा करना हमारा ही कर्तव्य है। तो these are the कर्तव्य और you can say duties, ठीक है, जो हम हमारे सिटीजन के लिए है। हम, हम सिटीजन है हमारे भारत की, तो हमारे कुछ कर्तव्य है ना, हम 51 ए में पढ़ेंगे, ठीक है, वहाँ पे फंडामेंटल ड्यूटीज में, ओके।
सो, अब एक चीज मैंने यहाँ पे लिख रखा है, right by birth and naturalisation in India. देखिए इंडिया में और अगर अमेरिका में एक डिफरेंस है। हमारे इंडिया में चाहे बर्थ हो या नेचुरलाइजेशन हो, नेचुरलाइजेशन का मतलब हो जाता है क्या, नागरिकीकरण, मतलब कहीं और कंट्री का हो लेकिन वो हमारी कंट्री में आके फिर रहने लग गया हो और जो नियम कानून लॉ जो बन रहे हैं उसके अकॉर्डिंग उसको भारत की नागरिकता प्रदान की गई हो, ठीक है ना। सो उसके पास अब तो भारत की नागरिकता प्रदान कर दी कि डेट मींस वो क्या बन गया, अब वो एलियन नहीं रहा, अब वो बन गया सिटीजन, ठीक है ना। अब वो बन गया बाय नेचुरलाइजेशन, वो क्या बन गया, सिटीजन, नागरिक, नागरिकीकरण हो गया उसका, ठीक है। सो उसके पास राइट है, वो क्या कंटेस्ट कर सकता है for the membership of parliament and state legislature, यानी वो प्रेसिडेंट भी बन सकता है ऑफ इंडिया, बात कर रहा हूं जो हाईएस्ट डिग्निटरी पोस्ट है हमारे इंडिया में वो यही है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, चाहे प्रधानमंत्री कह लो या और भी कोई पोस्ट, वो एडॉप्ट कर सकता है, बन सकता है। लेकिन यूएसए में, अमेरिका में ऐसा नहीं है। पहले तो यहां बता दूं हमारे इंडिया में सिंगल CITIZENSHIP भी है, लेकिन अमेरिका में फर्क क्या है, वहां डुअल CITIZENSHIP है। जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं, अगर कोई वहां बाय बर्थ है वो तो डिग्निटरी पोस्ट जो है प्रेसिडेंट की वो तो ले सकता है, जो हायर मोस्ट पोस्ट है वहां पे अमेरिका में प्रेसिडेंट की वो तो ले सकता है, लेकिन बाय बर्थ, लेकिन बाय नेचुरलाइजेशन मतलब नागरिकीकरण द्वारा नहीं। कैसे नागरिकीकरण, जैसे एग्जांपल ले लेता हूं मैं, आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर को जानते होंगे आप, ठीक है ना, जो बॉडी बिल्डर, काफी मूवी भी है उनकी, टर्मिनेटर इस तरीके की मूवीज बनाई हैं। सो वो कहाँ के हैं, कहाँ के थे, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया के, लेकिन उनको बाय नेचुरलाइजेशन अमेरिकन CITIZENSHIP दे दी गई। अब उसको क्या, वहां का क्या गवर्नर बनाया गया, ठीक है, गवर्नर, थर्टी एट्थ गवर्नर अमेरिका का, कैलिफोर्निया का, ठीक है, आर्नोल्ड को बनाया गया। तो मैं ये बताना चाह रहा हूं यहाँ पे कि जो यहाँ पे गवर्नर की पोस्ट तो उसको प्रोवाइड करा दी गई, लेकिन क्योंकि नेचुरलाइजेशन उसको एज अ प्रेसिडेंट नहीं प्रोवाइड करी दी जा सकती है अमेरिका के लॉ के हिसाब से। वो लोग नेचुरलाइजेशन को वैल्यू नहीं देते हैं, बाय बर्थ को वैल्यू देते हैं। मतलब जैसे हमारे देश में क्या है, हम लोग चाहे नेचुरलाइजेशन हो चाहे बर्थ हो, हम उसको सेम राइट देते हैं जैसा वो बर्थ में हो, यानी सिटीजन का पूरा पूरा सिटीजन ही मान लेते हैं नेचुरलाइजेशन भी, ठीक है। लेकिन अमेरिका के केस में ऐसा नहीं है, वो लोग क्या नेचुरलाइजेशन उसको सिटीजन तो मान लेते हैं, ठीक है, सिटीजन डुअल CITIZENSHIP दे दी, लेकिन उसको क्या है हायर मोस्ट पोस्ट उसको प्रोवाइड नहीं करते हैं, जैसे कि हम प्रेसिडेंट की पोस्ट भी प्रोवाइड कर देते हैं अगर वो नेचुरलाइजेशन से भी इंडियन बन गया, ठीक है ना। सो ये कुछ पॉइंट्स थे आज हमने अभी कवर करे इसमें, ठीक है। अब हमें क्या जानना है, देखिए अब कुछ जो प्रोविजन बन रहे हैं ना, आ, हमें क्या जो प्रोविजन बन रहे हैं Article 5 टू 11 उसको समझना है, जिसमें डेट ऑफ कमिश्मेंट जो मैं बता रहा हूं, संविधान जब लागू हुआ 26 जनवरी 1950, उस समय कुछ नियम के हिसाब से जो सिटीजन बन रहे थे, जो सिटीजन के लिए जो जो आर्टिकल इंक्लूड थे, ठीक है, उसको हम देखेंगे 5 6 7 8, ठीक है, ये ये यही आर्टिकल्स हैं। उसके बाद 9 10 11, बस ये तीन आर्टिकल और हैं स्पेशल प्रोविजन वाले, इनको देखेंगे। और अभी नेक्स्ट स्लाइड में ही, और साथ ही साथ हम क्या देखेंगे, जो CITIZENSHIP एक्ट ऑफ 1955 क्या कहता है उसको समझेंगे, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में। हाँ, तो देखिए अब हम आ चुके हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अब यहाँ पे मैंने आर्टिकल्स लिखे हैं 5 6 7 8, ठीक है, 9 10 11 भी हैं, उनको अभी बोर्ड में जगह नहीं थी इसलिए नहीं लिखा, उसको अभी कवर कर रहे हैं। लेकिन पहले इसको समझ लें। देखिए बात मैंने जो समझाया आपको क्या, CITIZENSHIP नागरिकता के बारे में, यहाँ पे ये आता है, अगर देखूं मैं अपने constitution के हिसाब से part 2 में, और इसके अंतर्गत जो आर्टिकल आते हैं 5 टू 11, ठीक है, part 2 है वैसे ये, और 5 टू 11 आर्टिकल्स। देखिए क्या कहता है Article 5, इसको समझते हैं।
ये डेट ऑफ कमेंसमेंट से हम देखते हैं इसको, जो डेट ऑफ कमेंसमेंट है ये चार आर्टिकल को डील करता है। पहला है Article 5, क्या कह रहा है समझते हैं। देखिए, a person who had domicile in India and also fulfilled any one condition, मतलब भाई जो, अ, इंडिया का डोमिसाइल हो उसके पास, मतलब डोमिसाइल का मतलब देखिए, मैं डोमिसाइल के लिए एक चीज मैं आपको बता देता हूं, अ, डोमिसाइल का जो वर्ड है वो इस्तेमाल हम लोग अपने स्टेट के लिए कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में कहीं ऐसा मेंशन नहीं है constitution में कि डोमिसाइल सिर्फ स्टेट के लिए इस्तेमाल, स्टेट का मतलब मैं राज्यों की बात कर रहा हूं, इस तरीके से पूरा यूनियन की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो इस्तेमाल हुआ है constitution में डोमिसाइल का अर्थ, उसका मतलब है डोमिसाइल ऑफ इंडिया, ना कि डोमिसाइल ऑफ उत्तर प्रदेश। इस तरीके से हम सर्टिफिकेट भी बना देते हैं, देखिए सर्टिफिकेट भी बन रहा है, जैसे, अ, डोमिसाइल ऑफ उत्तर प्रदेश का, डोमिसाइल ऑफ, अ, महाराष्ट्र का, ये हमारे लोकल, हमारे इंडिया के संदर्भ में हम बना दे रहे हैं स्टेट वाइज, लेकिन डोमिसाइल ऑफ इंडिया देखा जाता है और मेंशन भी constitution में ये डोमिसाइल ऑफ इंडिया है, ना कि डोमिसाइल ऑफ, अ, एनी स्टेट, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, ठीक है, जो मूल निवास हम कहते हैं ना उसको, a person who had domicile in India, मतलब भारत का मूल निवासी है वो, लेकिन साथ ही साथ एक कंडीशन और फुलफिल करेगा। Article 5 में क्या बताया गया, वो हाँ वहां का मूल निवासी तो होगा, लेकिन इन तीन कंडीशन में से एक कंडीशन और फुलफिल करेगा, तभी वो क्या कहलाएगा, तभी वो कहलाएगा सिटीजन ऑफ इंडिया, भारत का नागरिक। सिर्फ ऐसे कहने से नहीं हो जाएगा, ठीक है ना। तीन कंडीशन और है, उनमें से कोई एक फुलफिल होनी चाहिए। पहली है बॉर्न इन इंडिया, या तो जन्म उसका भारत में ही हुआ हो, ठीक है ना। दूसरा, either of his parents born in India, या फिर उसके माता या पिता में से किसी का जन्म हुआ हो, ठीक है। और तीसरा क्या, रेसिडेंट इन इंडिया बिफोर 26 जैन 1955, ध्यान रखना डेट ऑफ कमिटमेंट है ये, ठीक है ना, मतलब 26 जनवरी 1950, पांच साल पहले से, इस डेट से पांच साल पहले वो क्या रहा हो, कहां पे, इंडिया में रहा हो, इंडिया का रेसिडेंट बन के रहा हो, इंडिया में रहा हो। 26 जनवरी डेट ऑफ कमिटमेंट है, उससे पहले पांच साल तक। तो ये तीन में से कोई एक कंडीशन अगर फुलफिल कर रहा है, सो अंडर Article 5 हम कह सकते हैं वो क्या है, वो है सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है। हाँ, तो देखिए आप क्या लिखा है Article 6, इसको समझ लेते हैं क्या कह रहा है। A person migrated from Pakistan to India, ध्यान रखना पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट हो रहा है कोई पर्सन, पाकिस्तान से अगर इंडिया माइग्रेट हो रहा है, लेकिन, लेकिन साथ में क्या कंडीशन है, ध्यान रखना, पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट हो रहा है, लेकिन या तो उसके पेरेंट या उसके ग्रैंड पेरेंट का जन्म जो हुआ हो अनडिवाइडेड इंडिया में जन्म हुआ हो, जरूरी नहीं दोनों का मैं कह रहा हूं, या तो पेरेंट में से किसी एक का या तो ग्रैंड पेरेंट में से किसी एक का जन्म अनडिवाइडेड इंडिया में हुआ हो, ठीक है, तो वो सिटीजन ऑफ इंडिया कहलाएगा, लेकिन साथ ही साथ एक कंडीशन और फुलफिल करनी चाहिए उसको, तभी कहलाएगा। सिर्फ उसके ग्रैंड पेरेंट या, अ, उसके पेरेंट में से किसी एक का जन्म होने से नहीं वो कहलाएगा। बात हो रही थी कि पहले वाले में क्या था, वो रेसिडेंट ऑफ इंडिया है लेकिन तीन में से एक कंडीशन फुलफिल करे, सिटीजन ऑफ इंडिया। दूसरे वाले केस में आ गया पाकिस्तान से इंडिया जो व्यक्ति माइग्रेट कर रहा है, जो पर्सन माइग्रेट कर रहा है, वो सिटीजन ऑफ इंडिया कैसे कहलाएगा, ठीक है, या तो उसके दादा दादी या फिर पेरेंट में से कोई एक अनडिवाइडेड इंडिया में जन्म हुआ हो पार्टीशन से पहले, दूसरा कंडीशन फुलफिल कर रहा हो दोनों में से कोई एक। देखिए अब मैं यहां पे बता रहा हूं, मैंने एक तारीख लिखी यहां पे 19 जुलाई 1948, ध्यान रखना 19 जुलाई 1948 डेट ऑफ माइग्रेशन है। मैंने पहले ही बताया, पहले क्या होता था, जब पहले तो ब्रिटिश इंडिया थी, उसके बाद जब पार्टीशन हो गया तो उसके बाद क्या माइग्रेशन चालू हो गया।
जब मर्जी मुंह उठा के उधर पाकिस्तान पहुंच जाते थे और फिर इंडिया भी आ जाते थे। तो इसके लिए क्या कुछ डेट निर्धारित कर दी गई ताकि इस तरीके से जो माइग्रेशन हो रहा है उसको एक तरीके से रोक लिया जाए और जो व्यक्ति अगर डॉक्यूमेंट को सबमिट करने में फुलफिल है वही क्या माइग्रेट कर सके इधर या उधर आने जाने के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे क्या परमिट सिस्टम बना दिया गया। परमिट सिस्टम, जैसे यहाँ पर अगर मैं एक एग्जांपल ले लूं, एक गदर मूवी में ध्यान होगा जब अमीषा पटेल को ले गए थे और सन्नी देओल, ठीक है, सन्नी देओल पाकिस्तान जाना चाह रहा था, तो उसको क्या वहां पे परमिट सिस्टम पहले क्या था, वहीं पे वहां पे ऑफिस टाइप बन जाते थे, एक स्टंप मोहर लगा देते थे, वो परमिट सिस्टम था उन्नीस जुलाई 1948। सो वो वहां पे जा सकता था पाकिस्तान की अगर बात करूं। और वैसे ही इंडिया आने के लिए परमिट सिस्टम ये बनाया गया उन्नीस जुलाई 1948 को डेट ऑफ माइग्रेशन घोषित कर दिया इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, ध्यान रखना ये डेट घोषित कर दी गई। सो उसमें क्या हुआ था उसे, भाई डायलॉग यही था ना, जब कागज पे एक मोहर नहीं लगेगी तो क्या तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा। तो ये वही तारीख है, समझ गए, ये वही तारीख है भाई, परमिट सिस्टम ध्यान रखना। So any person migrated before this date is a citizen of India, यानी कोई भी व्यक्ति इस तारीख से पहले, मतलब पाकिस्तान से इंडिया आ गया है, कौन सी तारीख से पहले, 19 जुलाई 1948, 19 जुलाई 1948 से पहले वो इंडिया आ गया है पाकिस्तान से, सो वो क्या कहलाएगा, सिटीजन ऑफ इंडिया। एक तो कंडीशन ही है, मैंने क्या बताया, दो कंडीशन में से एक कंडीशन, दो कंडीशन हमारे पास, ठीक है ना। तो वो क्या कहलाएगा, सिटीजन ऑफ इंडिया। साथ ही साथ उसके पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट क्या होने चाहिए, वो अनडिवाइडेड इंडिया में जन्म लिए होने चाहिए, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, आफ्टर 19 जुलाई 1948, पहले तो बात हो गई, एक तो क्या पता क्या पहले आया वो 1948 से पहले, दूसरी बात होगी 19 जुलाई 1948 से, 19 जुलाई 1948 से बाद में अगर वो आ रहा है, अगर बाद में भाई पाकिस्तान से इंडिया आ रहा है, कंडीशन तो पहली है पेरेंट और ग्रैंड पेरेंट वाली ध्यान रखना, लेकिन साथ साथ ये कंडीशन अगर फुलफिल हो रही है, ये वाली नहीं हो रही है क्योंकि बाद का आ रहा है, तो ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, सो वो पर्सन क्या करेगा, ध्यान रखना, उसको रजिस्ट्रेशन की जरूरत होगी, कागज में रजिस्ट्रेशन की जरूरत होगी, और रजिस्ट्रेशन रजिस्टर कराने के लिए वो किसकी जरूरत होगी, वो ऐसे व्यक्ति से रजिस्टर कराएगा जो ऑलरेडी इंडिया में रह रहा हो from the date of migration six month, मतलब छह महीने, मतलब डेट ऑफ माइग्रेशन उससे छह महीने पहले वो रह रहा हो, सो उससे वो रजिस्टर्ड करा सकता है, ठीक है ना। सो इसलिए ये ध्यान रखना, यानी दोनों में से कोई एक अगर बिफोर हो रहा है 19 जुलाई 1948 से, तो सीधा सीधा वो क्या डेट ऑफ माइग्रेशन ये कहलाई जाती है, और यही क्या है वो कहलाएगा क्या, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है ना। आगे बात समझ में, यानी any person migrated before this date is a citizen of India, और इस केस में आफ्टर अगर हो जाए, मतलब जुलाई 1948 के बाद, तो वो भी इंडियन सिटीजन कहलाएगा, लेकिन उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए उसको रजिस्ट्रेशन जरूरी है। और रजिस्ट्रेशन किसका रिक्वायरमेंट रिक्वायर रहेगा, वो रहेगा वो वैसे व्यक्ति का जो डेट ऑफ माइग्रेशन जो है उससे छह महीना पहले से रह रहा हो भारत में, ठीक है। तो ये दो पॉइंट ध्यान रखेंगे, एक तो था खुद डोमिसाइल इन इंडिया, दूसरा पाकिस्तान से इंडिया जो माइग्रेट कर रहा है। अब आ जाइए आर्टिकल सेवन। आर्टिकल सेवन बता रहा है person migrated from India to Pakistan, ध्यान रखना एक व्यक्ति इंडिया से पाकिस्तान माइग्रेट हो गया अब, लेकिन तारीख मैं बता रहा हूं एक मार्च 1947। देखिए इंडिया से पाकिस्तान गया, एक मार्च 1947 के बाद, ध्यान रखना, एक मार्च 1947 के बाद अगर कोई व्यक्ति इंडिया से पाकिस्तान गया और पाकिस्तान से फिर लौट के आया कहां, इंडिया में, ठीक है, पाकिस्तान से लौट के आया इंडिया में और रीसेटलमेंट के लिए, मतलब अब वो इंडिया में ही रहेगा, ठीक है ना। पहले इंडिया से पाकिस्तान गया, फिर पाकिस्तान से फिर दोबारा से इंडिया आ गया। पहले में क्या होता था, पाकिस्तान से इंडिया आ गया सीधा, Article 6 में ऐसा ही हुआ। और इसमें क्या हुआ, इंडिया से पाकिस्तान गया, फिर वो रीसेटलमेंट के लिए आया, लेकिन जब पाकिस्तान गया तो ध्यान रखना वो तारीख है 1 मार्च 1947, ठीक है। इसके बाद के लिए यहाँ पे आर्टिकल लागू होता है। और जब इंडिया आया रीसेटलमेंट के लिए, ठीक है, सो उसको क्या करना पड़ेगा भाई, needed to have to live in India for 6 month from date of migration. जैसे वहां पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था किसी व्यक्ति से पहले वाले में सिक्स आर्टिकल में, वैसे इसको खुद क्या इंडिया में, भारत में रहना पड़ेगा, कहां, डेट ऑफ माइग्रेशन जो थी उससे 6 मंथ तक के लिए, ठीक है, तब माना जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं 6 मंथ रह के वो चला जाए, मतलब डेट ऑफ माइग्रेशन है कब, ये रहा 19 जुलाई 1948, इससे 6 मंथ पहले उसको 6 मंथ तक रहना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये कहां गई, तब वो कहलाएगा सिटीजन ऑफ इंडिया रिसेटलमेंट। और बार बार ऐसा नहीं वो फिर वहां जा सकता है, ठीक है ना। तो ये क्या बन जाएगा, इंडियन सिटीजन। आगे समझ, पहले वाले में डोमिसाइल ऑफ इंडिया, साथ ही साथ कोई एक कंडीशन, दूसरे वाले में पाकिस्तान से इंडिया, ठीक है, और ग्रैंड पेरेंट या उसके पेरेंट अनडिवाइडेड इंडिया में जन्म ले हो, और साथ में इन दोनों में से डेट ऑफ माइग्रेशन की है बिफोर या आफ्टर वाली, उनमें से कोई एक कंडीशन। तीसरा आर्टिकल जो 7 कह रहा है हमारा, क्या इंडिया से पाकिस्तान माइग्रेट हुआ ये फर्स्ट मार्च 1947 से, और साथ ही फिर वो वापस आ गया इंडिया में, ठीक है ना। सो 6 मंथ के लिए वो इंडिया में रहेगा, कहां पे, ऐसा नहीं सिर्फ 6 मंथ के लिए रहे, लेकिन कम से कम उसको 6 मंथ के लिए अगर वो है तभी उसको इंडियन CITIZENSHIP की क्या उसमें लागू कर दिया जाएगा कि हाँ वो सिटीजन ऑफ इंडिया है। और आखिरी है Article 8। देखिए Article 8 क्या कहता है, पर्सन who और एनी ऑफ his parents या grand parents born in undivided India, या तो वो व्यक्ति या उसके ग्रैंड पेरेंट में से कोई या फिर उसके पेरेंट में से कोई अनडिवाइडेड इंडिया में जन्म लिया हो, लेकिन अब क्या हो, अब वो चले गए हैं भैया आउटसाइड इंडिया, मानो किसी फॉरेन कंट्री में रहने के लिए, ठीक है, फॉरेन कंट्री में रहने के लिए, तो फिर भी क्या उन्हें बिकम सिटीजन ऑफ इंडिया, फिर भी वो सिटीजन ऑफ इंडिया बन सकते हैं। कैसे, अगर वो रजिस्टर्ड करा ले बाय डिप्लोमेटिक्स और काउंसिलर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया, ठीक है, जो डिप्लोमेट्स हैं इंडिया के और काउंसलर जो रहते हैं उनसे अगर वो रजिस्टर्ड करा लेते हैं तो उसके तहत Article 8 में वो का वो क्या उन्हें इंडियन CITIZENSHIP मिल जाएगी, ठीक है। सो ये आर्टिकल्स हमने देखे 5 6 7 8 डेट ऑफ कमिटमेंट, ठीक है, इससे डील करते हैं जो 26 जनवरी 1950 है। अब Article 9, 10 और 11 वो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। देखिए अब हम आ चुके हैं नेक्स्ट स्लाइड में, यहाँ पे हमने क्या लिख रखे हैं, कुछ आर्टिकल लिख रखे हैं, देखते हैं 9, 10 और 11। 5 6 7 8 हमने ये कर चुके थे, ठीक है ना। अब 9 10 11 क्या कहते हैं इनको समझ लेते हैं। देखिए 9 क्या कह रहा है, no person shall be a citizen of India और deemed to be citizen of India. मतलब अगर क्या कह रहा है, मतलब क्या कह रहा है, no person shall be citizen of India, वो व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा, ठीक है, अगर वो वॉलंटरी एक्वायर कर लेता है अपने आप से, मतलब क्या खुद से, क्या मैं दूसरी कंट्री की क्या नागरिकता को स्वीकार कर लेता हूं। अगर एग्जांपल ले लूं मैं यहां पे अक्षय कुमार, सबको पता है इस समय अक्षय कुमार हालांकि कोशिश कर रहे हैं इंडियन नागरिकता उन्हें प्राप्त हो जाए, क्योंकि वो पहले क्या भाई, पहले क्या वो इंडियन नागरिक नहीं थे, इंडियन नागरिक पहले भी थे अभी भी है, लेकिन भाई अगर मैं कह लूं भाई सर्टिफिकेट, ठीक है ना, भाई डॉक्यूमेंट, उनके पास भारतीय नागरिकता उन्होंने खो दी, क्योंकि भारत का जो कानून है वो ये कहता है आर्टिकल 9 के हिसाब से कोई भी व्यक्ति अगर दूसरी कंट्री की नागरिकता को एडॉप्ट कर लेता है, वो ले लेता है, दूसरे कंट्री का नागरिक बन जाता है, जैसे अक्षय कुमार कनाडा की, उन्होंने कनाडा की नागरिकता को एडॉप्ट कर लिया। एक इंटरव्यू में आपने शायद सुना भी होगा, अक्षय कुमार ने क्यों ली थी भाई, उस समय कुछ फिल्मों का दौर उनका सही नहीं चल रहा था, तो उनके एक दोस्त ने कहा था कि आ जाओ भाई कनाडा, वहां पे हम फिर से शुरुआत करते हैं, तो उन्होंने वहां पे अप्लाई करा था, ठीक है। सो वहां पे अप्लाई करा था, उन्हें नागरिकता मिल गई थी। तो जब वहां की नागरिकता मिल गई, सीधे सीधे इंडिया का एक ये आर्टिकल क्या कहता है, no person shall be a citizen of India और deemed to be citizen of India, ना ही वो बना रह सकता है ना ही होगा अगर वो व्यक्ति अपने आप से क्या कर ले भाई, दूसरे देश की नागरिकता को स्वीकार कर ले, तो उसकी भारत की नागरिकता उससे छिन जाएगी या खो जाएगी। सो यही अक्षय कुमार जी के साथ हुआ और आज जद्दोजहद कर रहे हैं भाई, कोशिश कर रहे हैं कि दोबारा से, क्योंकि अब तो भैया सब सेटल हो गया है, है ना, अक्षय कुमार जी के लिए, तो अब आराम से उनको क्या चाहिए भाई, भारत की नागरिकता ही उनको मिल जाए, ये कोशिश कर रहे हैं। अब वो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जब उनके दिन खराब चल रहे थे तो भाई वो सेटल होना चाह रहे थे कनाडा में, क्या उन्होंने सही किया था, और अब दिन सही चल रहे हैं तो भाई इंडिया में ही रहना चाहते हैं। कहने का क्या मतलब है। चलिए आर्टिकल 10, आर्टिकल 10 क्या बताता है, कंटिन्यूएशन ऑफ citizenship. हम भारत के सिटीजन हैं तो सिटीजन ही रहेंगे, चाहे subject to laws pass by parliament, यानी अगर पार्लियामेंट अपने हिसाब से कोई कानून बना रहा है citizenship में, तो उससे आपको क्या कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप भी सिटीजन हैं तो, और अगर ऑलरेडी सिटीजन है तो हाँ आप रहेंगे ही वो सिटीजन, यानी कंटिन्यूटी आपकी citizenship की बनी रहेगी, आपकी नागरिकता की कंटिन्यूटी बनी रहेगी। ये आर्टिकल 10 कह रहा है, ठीक है, subject to laws pass by parliament. Okay, article 11 क्या कहता है? आर्टिकल 11 कहता है power of parliament to make laws on citizenship. यानी अभी तक हम कह रहे थे क्या डेट ऑफ कमेंसमेंट जो आर्टिकल डील कर रहे थे, अब यहां पे बात आ गई किसकी, citizenship एक्ट ऑफ 1955। ये जो आर्टिकल 11 है ना, ये यही है, ये क्या पावर देता है किसको, पार्लियामेंट को, ताकि वो citizenship के लिए क्या, जो भारत के नागरिक हैं उनके लिए क्या कुछ नियम कानून बना सके या बदलाव कर सके अपने हिसाब से, अगर उसको लग रहा है करना चाहिए। जैसे कि अभी रिसेंट में 2019 में आपने पढ़ा ही होगा, न्यूज में बहुत ज्यादा चला था, अमित शाह जी ने क्या कर दिया था भाई, ये एक्ट को पास करा था 2019 का citizenship एक्ट ऑफ 1995 को अमेंड किया था, है ना, 2019 में। 2014 के बाद उन्होंने बता दिया था कि इसके बाद जो भी व्यक्ति भारत में माइग्रेट करके आए हैं, चाहे वो अफगानिस्तान, चाहे बांग्लादेश, चाहे पाकिस्तान से, ठीक है, लेकिन खासकर वो किसको भारत की नागरिकता दे रहे थे, जो मुस्लिम को छोड़ के, यानी हिंदू हो, सिख हो, ठीक है, ईसाई हो, ठीक है, वो माइनॉरिटी की बात कर रहे थे, उनको प्रोवाइड करा रहे, लेकिन मुस्लिम को नहीं। सो, इसलिए क्या इनको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज भी करा गया था, यूएन वगैरह में भी आपने न्यूज में उसमें बहुत ज्यादा हाईलाइटेड हुआ था ये मैटर, ठीक है ना। सो, ये तो वो बात रही। और तो यही क्या है, एक तरीके से मैं क्या बताना चाह रहा हूं यहाँ पे कि पार्लियामेंट के पास पावर है, वो क्या कर सकता है citizenship के लिए क्या लॉ बना सकता है, चाहे विथ विथ रिस्पेक्ट टू ये लिखा है ना एक्विजिशन, टर्मिनेशन या all other matters relating to citizenship. मतलब चाहे वो क्या उसको क्या क्या कैसे उसको मतलब उसको जोड़ना है, जैसे एक्वायर करा था ना भाई, जो भी मैंने बताया ना अभी अफगानिस्तान, पाकिस्तान या आपके बांग्लादेश, इससे जो सिटीजन उसने बताया क्या 2014 से 19 के मैं अमेंडमेंट एक्ट की बात कर रहा हूं, 2014 जो भी आया है भारत में माइनॉरिटी, उसने कुछ ग्रुप इंक्लूड करे थे उन्होंने, अमित शाह जी ने, ठीक है ना। सो उसको क्या इंडियन citizenship माना जाएगा, इंडियन सिटीजन माना जाएगा, ठीक है। सो एक्विजिशन हो गया, या फिर लॉस ऑफ citizenship, किसकी भारत की नागरिकता उसकी खो दी जाएगी, ठीक है। और और भी कुछ मैटर अगर रहे हैं सिटीजन, तो वो क्या सब पार्लियामेंट बना सकता है। ये बात किसमें हो रही है, आर्टिकल 11 में, ध्यान, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है इन दोनों से ज्यादा। ये तो भाई अक्षय कुमार की वाली बात है, ये ध्यान रखना, अक्षय कुमार से याद रहेगा, ठीक है ना।
आर्टिकल 9। उसके बाद CITIZENSHIP एक्ट ऑफ 1955, मैंने ये बताइए यही है citizenship act of 1955 provides for acquisition और loss of citizenship after commencement of 1950, जो कमेंसमेंट जो डेट थी 26 जनवरी 1950, उसके बाद ये क्या एक्विजिशन या लॉस ऑफ CITIZENSHIP की बात करता हो तो ये एक्ट है। जो भी हमें जो पार्लियामेंट क्या करेगी, कोई भी जो भी एक्ट लानी है CITIZENSHIP के लिए, बस इसी में क्या अमेंडमेंट करते हुए ला रही है। देखिए 9 बार अमेंडमेंट हो चुका है, इंक्लूडिंग 2019 को अगर मैं मिला लूं तो 57, 60 में, ठीक है, रिपील हुआ था, 85 में, 86 में, 92 में, 2003 में, 2005 में, 15 में और 2019 में जो रिसेंट का है, ठीक है। सो अब यहाँ पे कुछ कंडीशंस हैं एक्विजिशन की और कुछ कंडीशन है ये टर्मिनेशन की, ठीक है, कैसे उसकी नागरिकता खो सकती है, कैसे कैसे उसकी नागरिकता मिल सकती है, ठीक है, क्या क्या प्रोसेस है, बाय बर्थ है, नेचुरलाइजेशन है, डिसेंट है, हम अभी नेक्स्ट स्लाइड में उसको देखते हैं, ठीक है, क्या क्या प्रोसेस है CITIZENSHIP एक्ट ऑफ 1955 में, कैसे उसको कह सकते हैं कि वो उसको भारतीय नागरिकता प्राप्त है, ठीक है ना। सो नेक्स्ट स्लाइड। हाँ, तो देखिए अब हम आ चुके हैं नेक्स्ट स्लाइड में और यहाँ पे क्या लिख रखा है मैंने, एक्विजिशन ऑफ CITIZENSHIP. देखिए कैसे CITIZENSHIP को एक्वायर कर सकते हैं बाय बर्थ, बाय डिसेंट, हम यहाँ पे समझते हैं। देखिए पहला है बाय बर्थ, जन्म के द्वारा कैसे CITIZENSHIP मिल सकती है, इसके लिए यहाँ पे लिखा है देखिए 26 जनवरी 1950 इंक्लूडिंग ये डेट रहेगी, ध्यान रखना, से लेकर 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी, इससे पहले ये डेट इंक्लूड नहीं है, लेकिन इससे पहले किसी व्यक्ति, किसी बच्चे का अगर जन्म हो रहा है भारत में, चाहे उसके पेरेंट्स नेशनलिटी कोई भी हो, ठीक है, लेकिन उसका जन्म कहां हो रहा है, भारत में, सो वो बाय बर्थ क्या कहलाएगा, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है। दूसरा 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से लेकर, साथ में ये इंक्लूड होगा, और 3 दिसंबर 2004 से पहले पहले अगर किसी का जन्म हो रहा है, किसी बच्चे का, सो उसके पेरेंट्स की CITIZENSHIP क्या होनी चाहिए, वो इंडिया के होने चाहिए जब उसका जन्म हो। पहले वाले में चाहे उसकी नेशनलिटी डिपेंड नहीं करती थी, लेकिन दूसरे वाले में देखिए मैं बता रहा हूं, जब ये तारीख लगा दी गई 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से 3 दिसंबर 2004 के बीच, तो इंडियन जो पेरेंट होंगे, जो सिटीजन होंगे, वो भी कैसे होने चाहिए, मतलब जो उसके पेरेंट हैं वो भी सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए during his birth, at the time of his birth, मतलब जो भी जन्म ले रहा है उस बच्चे का इस स्थिति के बीच में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, यानी 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से 3 दिसंबर 2004, और ये डेट भी इंक्लूड है उसमें। तीसरा है 3 दिसंबर 2004 से लेके अब तक, इसमें क्या देखिए, या तो उसके दोनों पेरेंट सिटीजन ऑफ इंडिया हो, या उसका एक पेरेंट चाहे माता या चाहे पिता सिटीजन ऑफ इंडिया हो, और साथ में जो दूसरा हो वो इलीगल इमिग्रेंट ना हो, ठीक है, इलीगल इमिग्रेंट ना हो उसके बर्थ के समय, सो तब वो बच्चा क्या कहलाएगा भाई, वो कहलाएगा citizen of India by birth. तो ये तीन डेट हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बाय बर्थ से CITIZENSHIP एक्वायर करने की, ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है मैंने, चिल्ड्रन ऑफ फॉरेन डिप्लोमेट्स, जो फॉरेन डिप्लोमेट्स रहते हैं या फिर एनिमी एलियंस रहते हैं, फॉरेन डिप्लोमेट जो पोस्टेड रहते हैं ना भारत में, ठीक है, उनके बच्चों का जन्म होना यहाँ पे, तो उनको CITIZENSHIP नहीं मिलेगी बाय बर्थ, ये बात को ध्यान रखना, उनको ये राइट नहीं कि उनको CITIZENSHIP प्रोवाइड करी जाए, ठीक है ना। दूसरा आ जाइए डिसेंट। डिसेंट का मतलब होता है वैसे तो वंश। देखिए इसमें हो रहा था भारत में जन्म, बाय बर्थ की बात मैं कहूं, इसमें एक डिफरेंस आ जाता है, बाय बर्थ और बाय डिसेंट में क्या फर्क है। इसमें होता है जो भी जन्म हो रहा है भारत में हो रहा है, और इसमें बाय डिसेंट वंश की बात आ रही है, तो इसमें जो जन्म हो रहा है बच्चे का वो कहां पे हो रहा है, आउटसाइड कंट्री, मतलब भारत के बाहर। 26 जनवरी 1950 से 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, यानी ये डेट भी इंक्लूड है, पहले ध्यान रखना, 26 जनवरी 1950 को या तो जन्म हो या इसके बाद, और इससे पहले 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे। अगर किसी बच्चे का जन्म हो रहा है कहां पे, बॉर्न आउटसाइड, आउटसाइड कंट्री, इंडिया के बाहर, but his father is a citizen of India during his birth, लेकिन उसके जो पिता रहे हैं वो क्या रहे हैं भाई, वो सिटीजन ऑफ इंडिया रहे हैं, मतलब वो सिटीजन ऑफ इंडिया ही उसके बर्थ के समय भी ऑब्वियसली सिटीजन ऑफ इंडिया ही होंगे जब वो सिटीजन ऑफ इंडिया है। सो इस तारीख में अगर उसका भारत से बाहर भी जन्म हो रहा है, ठीक है ना, सो वो क्या कहलाएगा, citizen of India by descent. ध्यान रखना इतना फर्क है बर्थ में और डिसेंट में, कंफ्यूज नहीं होना। बर्थ में इंडिया के अंदर में जन्म होना और डिसेंट में इंडिया के बाहर जन्म होना, बस। लेकिन फर्क क्या है, भारत उसका पिता भी कैसा होना चाहिए, वो भी भारतीय नागरिक होना चाहिए। तारीख मैंने बता दी कब से कब तक का जन्म। दूसरा है 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से, यानी ये इंक्लूड होगा ये तारीख को या तो जन्म हो या इसके बाद 3 दिसंबर 2004 से पहले पहले अगर किसी बच्चे का जन्म हो रहा है कहां पे, फिर आउटसाइड कंट्री, वो ठीक है, बात हो रही है आउटसाइड कंट्री डिसेंट में, इसमें हम बात कर रहे थे क्या, इनसाइड इंडिया, ठीक है। सो आउटसाइड कंट्री अगर जन्म हो रहा है तो इधर पेरेंट सिटीजन एट बर्थ, मतलब यानी माता या पिता दोनों में से कोई क्या होना चाहिए, भारत के नागरिक होने चाहिए वो, है ना, सिटीजन ऑफ इंडिया मानने चाहिए, वो होने चाहिए उसके माता पिता जब उसका जन्म हो रहा हो इस स्थिति के बीच में या स्थिति को भी मिला के, ठीक है ना। सो वो कैसे होना चाहिए, भारत के नागरिक, चाहे उसकी मां हो चाहे उसके पिता हो। और ऊपर वाले में देख रहे थे जब ये डेट के लिए हम देख रहे थे तो उसके पिता को कंपलसरी था कि वो सिटीजन ऑफ इंडिया हो उसके बर्थ के समय। और ये जो डिसेंट वाली बात हो रही है ये किस पे आ रही है, बॉर्न आउटसाइड इंडिया, भारत के बाहर, ठीक है, इतना फर्क है बर्थ में। अब आ जाइए नेक्स्ट है 3 दिसंबर 2004 से अभी तक, ठीक है, 3 दिसंबर 2004 से अभी तक, इसमें कुछ बातें हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान से हम देखेंगे। देखिए 3 दिसंबर 2004 पे चाहे जन्म हो या उसके बाद जो भी जन्म हो रहा है बच्चे का, वो भारत का नागरिक कहलाएगा, लेकिन कैसे नहीं कहलाएगा मैं बता दे रहा हूं। कंडीशन कुछ है, देखिए जैसे unless birth is registered at an Indian consulate. देखिए बात हो रही अभी तक ये सब बात हो रही है क्या, भारत में इनका जन्म नहीं हो रहा, मैं बात कर रहा हूं जितने भी डिसेंट की अभी हमने तारीखों को देखा सब में जो जन्म हो रहा था बच्चे का वो बाहर हो रहा था और उसको नागरिकता कैसे प्राप्त हो रही थी, उसके पेरेंट पे डिपेंड होते हुए प्राप्त हो रही थी। लेकिन अब जो 3 दिसंबर से अभी तक हम देख रहे हैं अगर बच्चे का जन्म हो रहा है आउटसाइड कंट्री इंडिया, सो क्या होगा, unless birth is registered at an Indian consulate, अगर उसकी जो जन्म तिथि है ना उसको इंडियन कॉन्सुलेट में क्या हो, within 1 year of date of birth, यानी उसकी जो उम्र है उसके एक साल के भीतर रजिस्टर्ड करना पड़ेगा इंडियन कॉन्सुलेट में। ध्यान रखना, पहला कंडीशन क्या है, इंडियन कॉन्सुलेट में उसके जन्म से एक साल भीतर उसको क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा इंडियन कॉन्सुलेट में, या फिर with permission of central government, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो भी, अम, जो भी अपनी डेट ऑफ बर्थ वहां पे, अम, बताई है उसके अकॉर्डिंग क्या बोलते हैं उसको रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है ना, या तो इंडियन कॉन्सुलेट में या परमिशन ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग उसको रजिस्टर करवाना पड़ेगा उसकी डेट ऑफ बर्थ बच्चे की, तभी वो इंडियन क्या माना जाएगा, तभी वो भाई इंडियन सिटीजन माना जाएगा। जैसे एग्जांपल मान लेता हूं हल्का सा, कोई, कोई बाहर विदेश में रहता है, ठीक है, वो इंडियन CITIZENSHIP अपने बच्चे की चाहता है, लेकिन वो खुद भी इंडियन सिटीजन है लेकिन वो रह रहा है बाहर में, अ, काम के चक्कर में, सो उसका जन्म भी बाहर हुआ, लेकिन अब उसका जन्म हो गया तो उसको क्या है, एक साल की उम्र जब तक बच्चे की है उस तक, तब तक क्या करना पड़ेगा, इंडियन कॉन्सुलेट में रजिस्टर कराना पड़ेगा या परमिशन सेंट्रल गवर्नमेंट से लेनी पड़ेगी। लेनी पड़ेगी मींस डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस रहता है, उसको ये फुलफिल करना ही पड़ेगा, अदरवाइज उसकी नागरिकता भारतीय नहीं कहलाएगी, फिर वो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। तो दूसरी तो ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसमें 3 दिसंबर 2004 के बाद की थोड़ी क्रिटिकल बात है, ध्यान रखना। दूसरा है application for registration of minor child. Obviously minor child छोटा बच्चा है, तो एप्लीकेशन जो उसको रजिस्ट्रेशन की है ना, वो कहां पे होगी? देखिए अंडरटेकिंग फ्रॉम पेरेंट्स, भाई पेरेंट उसको अंडरटेकिंग करेंगे, उसमें वो पेरेंट क्या लिखेंगे भाई, डजंट होल्ड एनी पासपोर्ट, वो लिखेंगे कि हमारा जो बच्चा है इस तरीके से उसके पास कोई पासपोर्ट होल्ड नहीं करता है, बच्चे की तरफ से जो भी माइनर चाइल्ड रहेगा वो अंडरटेकिंग लेंगे, ठीक है। एक तो बात ये हो गई, ओके। अब तीसरी बात यहां पे लिखी है renounce of foreign citizenship with 6 month of attaining full age. क्या लिखा? अटेनिंग फुल एज। जो भी उनकी सपोज लाइक उनकी CITIZENSHIP मान लेते हैं, जो फुल एज जो होती है, ठीक है, बच्चे की, अगर माइनर है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो अंडरटेकिंग तो उसके पेरेंट्स लेंगे, ठीक है। लेकिन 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 अगर उसके पास कोई दूसरी CITIZENSHIP है तो उसको क्या है, उसको त्यागना पड़ेगा। अगर उसको भारत की CITIZENSHIP लेनी है तो उसको त्यागना पड़ेगा अपनी फुल एज होने से पहले 6 month. Full age suppose like आज वो 18 साल का होना वाला है, तो उससे 6 महीना पहले ही उसको क्या करना पड़ेगा, जो दूसरी कंट्री की CITIZENSHIP उसने ले रखी है उसको त्यागना पड़ेगा और यहाँ पे फिर अप्लाई करना पड़ेगा अंडर दिस डिसेंट कंडीशन, ठीक है ना, कि मेरे पेरेंट भारत के नागरिक रहे हैं सो मेरे को भी इसका मिलना चाहिए। और साथ ही साथ अगर मैं ये बता दूं, उसके बर्थ के 1 साल के भीतर ही उसको रजिस्टर्ड करना पड़ता है पहले, तो यही बात आपको यहीं पे ध्यान देंगे, ठीक है ना। तो ये तीन बातें क्या है हमें ध्यान रखनी है, ठीक है, बाय बर्थ बाय डिसेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड में और देखते हैं। हाँ देखिए तीसरे में क्या लिख रखा है, बाय रजिस्ट्रेशन। देखिए रजिस्ट्रेशन से कैसे CITIZENSHIP मिल सकती है। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ फॉर्म फिल कराती है और रजिस्ट्रेशन कराती है। उस अकॉर्डिंग अगर इन जो कंडीशन मैंने यहां पे लिखी है 7, कोई एक कंडीशन फुलफिल हो रही है, कोई एक कंडीशन फुलफिल हो रही है, तो क्या हो जाएगा उसका, तब उसको CITIZENSHIP दे दी जाएगी। कंडीशंस क्या क्या है हम यहां पे देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन की। देखिए पहली लिख रखी है मैंने, अब पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। देखिए पहले ये समझा दूं इंडियन ओरिजिन का मतलब क्या हो गया। देखिए कोई भी व्यक्ति जो अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा हुआ हो, मतलब जब हमारा पार्टीशन हो गया हो, या फिर मैं कहूं 15 अगस्त 1947 ये डेट के बाद इंडियन टेरिटरी की बात कर रहा हूं, वहां पे जन्म हुआ हो, तो वो कहलाएगा Indian origin, person of Indian origin, ठीक है। So a person of Indian origin resident in India for 7 years before making an application for registration. ध्यान रखना, वो व्यक्ति इंडियन ओरिजिन का व्यक्ति वो क्या कर सकता है, इंडिया में 7 साल के लिए अगर वो रहा हो, रह रहा हो, कब, जब वो अप्लाई कर रहा हो, जो एप्लीकेशन है रजिस्ट्रेशन वाली प्रोसेस की, ताकि उसको CITIZENSHIP मिल जाए, अप्लाई करने से 7 साल पहले, मतलब 7 साल तक रहा हो, तब उसके बाद वो अप्लाई करेगा तो उसको CITIZENSHIP मिल जाएगी। ध्यान रखना, तब उसको क्या मिलेगी, तब उसको CITIZENSHIP मिल जाएगी, ठीक है ना। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल ले लूं, इस समय रिसेंट में हाल फिलहाल में काफी फॉरेनर्स, हालांकि वो इंडियन ओरिजिन उनके रहे हैं, चाहे उनके पेरेंट्स रहे हों, ठीक है, उनका पेरेंट हो या फिर वो खुद हो। देखिए बात यहाँ पे हो रही Indian origin, person of Indian origin means हो गया चाहे उसके पेरेंट्स हो, ग्रैंड पेरेंट्स हो, जो कि अनडिवाइडेड इंडिया में उनका जन्म हुआ हो, सो वो भी क्या है एक तरीके से उनके एंसेस्टर क्या है इंडियन ओरिजिन के हैं, सो वो भी क्या है इंडियन ओरिजिन के हैं, ध्यान रखना।
ठीक है ना। सो इसलिए क्या, जैसे मैंने एक एग्जांपल लूं सनी लियोन, ठीक है ना, वो क्या, उसके एंसेस्टर तो इसी के थे, भारत के ही, ठीक है, इंडियन ओरिजिन के लिए, लेकिन वो लोग वहां चले गए। अब क्या ये यहाँ पे सात साल से ज्यादा रह लिए हैं, तो अब इसको क्या ये CITIZENSHIP इंडिया की मांग रही है, ठीक है ना। सो ये भी क्या, ये इसका रजिस्ट्रेशन के द्वारा इसको CITIZENSHIP मिल जाएगी, ठीक है। तो ये बताना मेरे को मिली है या नहीं मिली है कमेंट सेक्शन में अभी। तो ध्यान रखना सात साल तक जब भी आपको अगर किसी भी व्यक्ति को अप्लाई करना है इंडियन CITIZENSHIP रजिस्ट्रेशन के द्वारा, देखिए बाय बर्थ बाय डिसेंट एक अलग चीज, यहाँ पे बात हो रही है बाय रजिस्ट्रेशन, ठीक है, नामांकन के द्वारा। अगर आपको नामांकन द्वारा रजिस्टर करना है, फॉर्म भरना है, फिल करना है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्म रहता है रजिस्ट्रेशन वाला, उसको फिल करना है। और कंडीशन क्या है, इन सात में से कोई एक फुलफिल होनी चाहिए। पहली कंडीशन दिख रही है कि इंडियन ओरिजिन अगर वो है तो वो सात साल तक अगर भारत में रुकेगा, उसके सात साल बाद तब वो अप्लाई करेगा, तब गवर्नमेंट उसको क्या एज ए इंडियन सिटीजन क्या कर लेगी, एक्वायर कर लेगी, मान लेगी हाँ तुम इंडियन सिटीजन हो या सिटीजन ऑफ इंडिया हो। एक कंडीशन तो ये है। दूसरी क्या है, a person of Indian origin who is resident to any country or place outside undivided India या इंडिया, अभी तो इंडिया की बात करता हूं, अनडिवाइडेड की बात छोड़ दो। क्या हुआ, a person of Indian origin who is resident to any country or place, जैसे मैं एग्जांपल दे दूं भैया, बहुत से लोग हैं जो क्या इंडिया छोड़ के बस गए हैं बाहर, ठीक है, इंडिया छोड़ के बाहर बस गए हैं, जैसे माल्या है, ठीक है ना, बहुत से लोग हैं। सो उन, वो क्या है भाई, उनको भी क्या है फॉर्म फिल करना ही पड़ेगा। A person of Indian origin who is resident to to any country or place outside undivided India, जो उसके पूर्वज अगर बाहर चले गए हों या वो वापस आया हो, ठीक है, वो रहने के लिए जब बड़ा हो गया हो तो वो वापस आया है इंडिया में, अब उसके पास पहले CITIZENSHIP कुछ और थी, अब वो इंडिया की CITIZENSHIP चाह रहा है as a Indian origin, so उसको क्या कंडीशन तो यही है, ठीक है ना, उसको मिल जाएगी और जो फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ठीक है ना। दूसरा क्या है यहाँ पे, married to Indian citizen and live in India for seven years before registration. जैसे कि एग्जांपल अगर मैं ले लूं सोनिया गांधी, सोनिया गांधी भाई बाहर की और इंडिया में आई, मैरिज करी और सात साल तक जब रहे तब जाके उसको क्या बाई रजिस्ट्रेशन उसको इंडियन CITIZENSHIP उनको मिल गई, ठीक है ना। सो ये एक इस तरीके से भी भाई CITIZENSHIP मिल जाती है, ठीक है ना। Minor child of person who are citizen of India, अभी मैंने बताया था बाई डिसेंट वाले केस में भाई माइनर चाइल्ड अगर है किसी पर्सन का, ठीक है, और वो पर्सन कैसा है, सिटीजन ऑफ इंडिया है, सो वो क्या अप्लाई कर सकता है भाई, वो अप्लाई कर सकता है माइनर चाइल्ड के केस में। मैंने बताया था डिसेंट वाले में आउटसाइड अगर कंट्री उसका जन्म हो रहा है, जन्म के एक साल, एक साल के भीतर भीतर वो अप्लाई कर सकता है ना। नेक्स्ट क्या है, a person of full age and capacity whose parents are registered as citizen of India. मतलब एक पर्सन जो फुल एज का पर्सन है और उसके पेरेंट्स क्या है, पेरेंट ने क्या रजिस्टर्ड करे गए हो कैसे, as a as a citizen of India, तो उसको भी CITIZENSHIP मिल जाएगी, उसके पेरेंट रजिस्टर्ड है as a citizen of India, तो उसको भी CITIZENSHIP मिल जाएगी, ठीक है। A person of full age and capacity who or either of his parent, या तो वो या उसके पेरेंट, चाहे माता चाहे पिता, was earlier citizen of independent India, यानी उसके माता पिता चाहे पहले क्या रहे हो, सिटीजन ऑफ इंडिया रहे हो इंडिपेंडेंट इंडिया में, ठीक है, and is ordinarily resident in India for 12 months immediately before registration application. मतलब क्या, जो रजिस्ट्रे-, मेकिंग जो, जो रजिस्ट्रेशन करने की जो प्रोसेस है उससे वो 12 महीने, मतलब एक साल, कहने का मतलब इमीडिएटली मतलब एक साल जो रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया है, यानी एक साल पहले अगर वो, अ, पहले एक साल से पहले उसको रहना पड़ेगा, फिर उसको अप्लाई करना पड़ेगा। मतलब एक साल मैं अब रह चुका हूं, हाँ अब मैं इंडिया में रहा हूं, अब मैं अप्लाई कर सकता हूं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए कि मुझे इंडिया की CITIZENSHIP चाहिए। लेकिन कंडीशन क्या है, फुल एज पर्सन होगा और या तो वो या उसके माता पिता में से कोई इंडिपेंडेंट इंडिया का क्या रहा हो, वो पार्ट रहा हो एज अ सिटीजन, ठीक है ना। सो वो अप्लाई कर सकता है। एक और है सातवां number, overseas citizen of India card holder. देखिए ओवरसीज सिटीजन क्या होता है, जो बाहर रह रहे हैं वो सिटीजन, ठीक है ना। तो वो क्या होते हैं ओवरसीज, उनके पास कार्ड होल्डर्स होते हैं, उनके पास कार्ड बना रहता है। आजकल तो प्रोसेस इसकी अलग है, मैं अभी इसको बताऊंगा। पीआईओ और ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, इनमें क्या है, आजकल मर्ज कर दिया गया पीआईओ और ओवरसीज को। पहले ये अलग-अलग था, पहले एक ड्यूरेशन दिया जाता था, ओवरसीज आते थे, अब क्या है ये लाइफ टाइम कर दिया गया ये कार्ड होल्डर्स को। पहले क्या पांच साल के लिए यहाँ पे इस तरीके से रुकने की अनुमति थी, अब ये क्योंकि ये होते तो इंडियन ओरिजिन के हैं, इसलिए इंडिया में आने के लिए कितने साल भी ये रुक सकते हैं, कोई वीजा वीजा की जरूरत नहीं हो सकती है, ठीक है। इन्हें यानी ओवरसीज सिटीजन, इसको सेपरेटली देखेंगे अभी। Overseas citizen of India card holders for five year, ठीक है, उसके बाद पांच साल तक का कार्ड होल्डर्स हो, और ordinarily resident in India for twelve month before registration, ये भी वही बात होगी, एक साल तक वो क्या हो, इंडिया का रेसिडेंट बन के रहा हो जब तक वो अप्लाई कर रहा हो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को। तो ये सब में से कोई एक फुलफिल कंडीशन करेगा, सो बाय रजिस्ट्रेशन उसको इंडियन CITIZENSHIP मिल जाएगी, ठीक है ना। तो उसको क्या मिलेगी, इंडियन CITIZENSHIP मिल जाएगी। और इंडियन CITIZENSHIP जब मिलती है तो ओथ उसको एक फॉर्म ऑफ ओथ होता है, ठीक है, उसको फिल करना पड़ता है। उसमें बस यही लिखा रहता है कि हाँ मैं इंडिया की CITIZENSHIP अडॉप्ट कर रहा हूं, अब मैं as a citizen of India बन चुका हूं, तो मेरी कुछ ड्यूटीज हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, मैं वैसे ही करूंगा जैसे और सिटीजन करते हैं और संविधान को साथ लेके ही चलूंगा। बस इसी तरीके का एक ओथ लिखा रहता है, वो उसको फुलफिल करना, फुल करना, फिल करना पड़ता है और फॉर्म बस भर दिया जाता है रजिस्ट्रेशन का, और फिर उसको क्या, अगर इन कंडीशन में से कोई एक फुलफिल हो रही है तो उसको CITIZENSHIP मिल जाती है भारत की नागरिक, ठीक है। तो ये रहा बाई रजिस्ट्रेशन। नेक्स्ट देखते हैं नेचुरलाइजेशन से। तो देखिए अब हम आ चुके हैं बाय नेचुरलाइजेशन, मतलब प्राकृतिक रूप से कैसे एक्वायर कर सकता है कोई CITIZENSHIP भारत की, उसको समझते हैं। देखिए भाई प्रोसेस क्या है इसका, एप्लीकेशन अप्लाई तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। अप्लाई करने के बाद, लेकिन अप्लाई कौन करेगा, जिसके पास ये कंडीशन फुलफिल करता हो, वो बाय नेचुरलाइजेशन प्रोसेस से CITIZENSHIP इंडिया की लेने के लिए वो क्या अप्लाई कर सकता है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट पे अप्लाई कर सकता है। तो कंडीशन क्या क्या है इसको देखते हैं। क्या लिखा है, is not from that country if India is banned to get citizenship. पहली सीधी सी बात है भाई, वो व्यक्ति उस कंट्री से नहीं होना चाहिए जिसको इंडिया ने बैन किया गया हो, ठीक है ना, उस कंट्री से नहीं होना चाहिए जिससे इंडिया ने, इंडिया ने उस कंट्री को बैन किया गया हो। जैसे लाइक एग्जांपल ले लें, कोई पाकिस्तानी आके इंडियन सिटीजन, CITIZENSHIP के लिए डिमांड करता है, ठीक है ना, बाय नेचुरलाइजेशन, सो उसको नहीं मिलेगी, ठीक है, उसको नहीं मिलेगी, ठीक है ना। क्योंकि कारण क्या है भाई, हमने एक तरीके से चाहे वो ऑफिशियली बैन है या नहीं है, लेकिन, लेकिन संबंध जो है, मैंने पहले ही बताया, संबंध कैसे इंडिया पाकिस्तान के, ऑफिशियली वो हमारा एनिमी नहीं है, लेकिन वैसे हम देखा जाए तो वो क्या एक तरीके से हमारे खिलाफ योजनाएं बनाता है, सो वो क्या एक तरीके से है तो एनिमी ही कुल मिला के, है ना। सो इसलिए क्या वहां का कोई व्यक्ति अगर भारत में CITIZENSHIP एक्वायर करना चाहता है बाय नेचुरलाइजेशन, सो उसको प्राकृतिक रूप से नहीं मिल सकती है, ठीक है ना। दूसरा क्या कंडीशन है, Renounce other country citizenship to adopt Indian citizenship, मतलब क्या हो गया, देखिए अगर भारत की नागरिकता प्राप्त करनी है किसी भी व्यक्ति को तो उसको वहां की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी, ये चीज पहले ही मैं बता चुका हूं। और छोड़नी कब पड़ेगी भाई, जब वो अप्लाई कर रहा है तो, मतलब अप्लाई जो कर रहा है ना, जब बाय नेशनलाइजेशन अप्लाई कर रहा है, फॉर्म फिल कर रहा है ना, तो उससे पहले ही उसको छोड़ देनी है, ठीक है। दूसरा, either resided in India or been in service of government of, uh, government in India, government of India नहीं, government in India, in India, या तो वो इंडिया में रह रहा हो या फिर सर्विस कर रहा हो गवर्नमेंट की, मतलब भारतीय, भारतीय, भारतीय गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, सर्विस कर रहा हो भारत में, और पार्टली द वन और पार्टली द अदर, या तो, अम, क्या हो, थोड़े टाइम के लिए वो रहा हो और भारत के लिए सर्विस भी कर रहा हो, ठीक है ना, throughout the period of 12 months preceding the date of application. जब वो अप्लाई कर रहा हो उससे मैं पहले बता दूं क्या हो रही है, एक साल पहले, यानी 12 मंथ, ध्यान रखना 12 मंथ, एक साल पहले अप्लाई, मैं सपोज मैं रह रहा हूं एक साल पहले, मैं रह रहा हूं आज, और मैं एक साल पहले से रह रहा हूं भारत में, ठीक है, मैं एक फॉरेनर हूं और एक साल पहले से रह रहा हूं भारत में, ठीक है, तो मेरे पास ये कंडीशन है, मैं गवर्नमेंट में सर्विस कर रहा हूं, ठीक है, तो मैं क्या अप्लाई कर सकता हूं बाय नेशनलाइजेशन कि मुझे CITIZENSHIP चाहिए, ठीक है, लेकिन सिर्फ इसके बदौलत नहीं, हमारे पास और भी कंडीशन है, वो भी फुलफिल होनी चाहिए, ठीक है ना। चौथा क्या है, during 14 year preceding 12 months of date of adoption application लिखा है मैंने, ये डेट ऑफ एप्लीकेशन यानी 14 साल, यानी जो 12 महीने बन रहे हैं, ठीक है ना, उसको क्या होना चाहिए, during 14 years preceding 12 months of, यानी जो डेट ऑफ एप्लीकेशन जो बन रही है वो अप्लाई करने की डेट है, उससे 12 साल मतलब एक महीना पहले, यानी 14 साल तक वो रहा हो, ठीक है। He has either resided in India और been in service of government in India, क्या कह रहा है, या तो वो इंडिया में रहा हो या फिर गवर्नमेंट की सर्विस करी हो उसने इंडिया में, ठीक है, और पार्टली the one या, या तो रहा हो या फिर आधा वो क्या उसने सर्विस करी हो, लेकिन इन दोनों को मिला के क्या not more than 11 year, लगभग लगभग 11 साल तक इस तरीके से काम किया हो, तो उसको क्या CITIZENSHIP भाई, भाई नेचुरलाइजेशन दे दी जाएगी। दूसरा, तीसरा क्या है, फिफ्थ क्या है, गुड कैरेक्टर, भाई ऑब्वियसली ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है ना। और उसके बाद क्या six number, adequate knowledge mentioned in दो एट शेड्यूल है, उसमें क्या है संविधान का जो हमारा, उसमें जो भाषाएं हैं 22 लैंग्वेजेस, उनमें से किसी एक का उसको अच्छा खासा ज्ञान हो, ठीक है। और सेवंथ पॉइंट है जो यहाँ पे, वो क्या है, event of a certificate of normalisation being granted, जब उसको मिल रहा होगा ना वो नेचुरलाइजेशन का सर्टिफिकेट, ठीक है, उसको ग्रांट कर दिया जाएगा, तो क्या होगा, he intended to reside in India, ठीक है, उसको भारत में रुकना है, ठीक है, और इंटर इनटू और कंटिन्यू इन और service under government in India, भाई उसको क्या भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट के तौर पे मतलब भारत के लिए क्या उसको भारत में काम करना पड़ेगा, और under an international organisation of which India is member, यानी कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए उसको काम करना पड़ेगा जिसमें क्या खुद भारत मेंबर हो, और अंडर ए सोसाइटी या कंपनी या body of a person establish in India, भाई इन सब के लिए उसको काम करना पड़ सकता है अगर वो किसमें CITIZENSHIP एक्वायर कर रहा है। ऑब्वियसली बात है, कुछ ड्यूटीज हमने पहले ही बताई, इसमें भी क्या अगर ये हो रहा है, फॉर्म फिल कर रहा है, वो पहले अप्लाई करेगा, अप्लाई की ये कंडीशंस है, ये फुलफिल होंगी तभी वो अप्लाई कर सकता है, ठीक है ना। और साथ ही साथ फिर अप्लाई करने के बाद जब वो सिटीजन बनेगा तो उसको भी क्या एक फॉर्म ऑफ ओथ, ठीक है, वो मिलेगा, तो उसको फिल करना पड़ेगा, ठीक है।
मैं डाल दूँगा एक फोटो, उसमें आप देख लें किस तरीके का फॉर्म रहता है, ठीक है। अब इसके अलावा, इन कंडीशनों के अलावा एक छोटी सी बात है, मैं आपको यहाँ पे अभी मिटाता हूँ इसको थोड़ा सा, वो लिख के दिखाता हूँ। हाँ, तो देखिए मैंने यहाँ पे ये कुछ पॉइंट लिखे हैं, क्या क्या science, philosophy, art, literature, world peace and human progress. भाई जो इस फील्ड में काम कर रहा हो भारत में, भारत के लिए, ठीक है ना, सो वो जो पॉइंट लिखे थे ना मैंने साथ नेचुरलाइजेशन में, ठीक है, उसको क्या CITIZENSHIP मिल जाती है उसके थ्रू, तो उसकी जरूरत भी नहीं है। अगर वो भारत के लिए ये पॉइंट में से कोई एक, यानी साइंस की फील्ड में, फिलोसफी के फील्ड में, आर्ट के, लिटरेचर के, वर्ल्ड पीस या ह्यूमन प्रोग्रेस में भारत का क्या नेतृत्व कर रहा हो, भारत के लिए काम कर रहा हो, भारत में रह रहा हो, ये काम साथ में कर रहा हो, तो उसको सीधे सीधे अंडर नेचुरलाइजेशन उसको CITIZENSHIP दे दी जाती है without noticing all these point जो हमने पहले देखे थे, ठीक है ना। सो नेक्स्ट स्लाइड में अब और जो रह गए हैं इसके एक्वायर ऑफ CITIZENSHIP के पॉइंट, उनको देखते हैं। हाँ, तो देखिए फिफ्थ पॉइंट हमने और लिख रखा है एक्विजिशन ऑफ CITIZENSHIP के। तो इसमें क्या कहता है, by incorporation of territory. Territory को देखिए, if any territory become as a part of India then its person also become as a citizen of India from notified date. देखिए इसका अर्थ क्या बन गया, जैसे सपोज पौंडीचेरी के केस में हुआ था, क्या भाई पौंडीचेरी को क्या, जब पौंडीचेरी बन गया पार्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, तो CITIZENSHIP पौंडीचेरी ऑर्डर 1962, मतलब अंडर CITIZENSHIP एक्ट ऑफ 1955, वहां के जो नागरिक थे, ठीक है, वहां के जो व्यक्ति थे, पर्सन थे, उनको फिर क्या, जब वही टेरिटरी बन गई इंडिया का पार्ट, सो वहां के लोग कहां जाएंगे, वो भी फिर क्या बन गए, इंडिया के सिटीजन। तो बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी, मतलब किसी टेरिटरी को अगर इंडिया ले रही है तो उसके सिटीजन भी क्या रहेंगे, उसके पर्सन भी क्या रहेंगे, वो इंडिया के सिटीजन बन जाएंगे। अब यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है मैंने, special provision of Assam accord. Assam समझौता के बारे में हम थोड़ा बाद में एक नई स्लाइड में डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपने अभी 2019 का सुना होगा, बहुत ज्यादा इस पे बवाल वगैरह हुआ था, ठीक है। सो इसको हम अच्छा से डिस्कस करेंगे बाद में, एक नेक्स्ट स्लाइड में अलग लाके दूंगा मैं। तो ये रहा हमारा आज, हमने क्या देखा, एक्विजिशन ऑफ CITIZENSHIP, कैसे कैसे CITIZENSHIP मिल सकती है, बाय बर्थ हो गया, बाय डिसेंट हो गया, नेचुरलाइजेशन हो गया, ठीक है ना, उसके बाद क्या इनकॉर्पोरेशन हो गया, ठीक है ना, और कौन सा करा था अब स्पेशल जो है प्रोविजन का, इसको हम बाद में देख लेंगे, ठीक है। सो अब नेक्स्ट में हम देखेंगे लॉस ऑफ CITIZENSHIP, CITIZENSHIP कैसे खो भी सकती है, ठीक है, उसको भी थोड़ा सा हम समझ लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। हाँ, तो देखिए अब एक इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे हम ला चुके हैं, क्या है, लॉस ऑफ CITIZENSHIP, नागरिकता कैसे खो सकते हैं, ठीक है। देखिए तीन चीज लिखी है मैंने, by renunciation, by termination, by deprivation, ठीक है। त्यागना होता है, इसको समापन होता है टर्मिनेशन का मतलब, और डेप्रीवेशन का मतलब कंपलसरी टर्मिनेशन है, होना ही होना है, उसको टर्मिनेट कर ही देगा उसकी CITIZENSHIP, कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट। कुछ अगर ये कंडीशन मैंने लिखी है, अगर वो फॉलो हो रही है इस तरीके की कंडीशन, तो वो टर्मिनेट कर देगा, तो उसको कहते हैं डेप्रीवेशन। सो फिलहाल हम यहाँ पहला है हमारा रिनंसिएशन, वो अपने से त्याग रहा है, ठीक है, अपने से अपनी CITIZENSHIP को त्याग रहा है। सो क्या होता है, कैसे देखें, renouncing his citizenship by registration, ठीक है, जो प्रोसेस रहता है उसका रजिस्ट्रेशन करके उसके बाद वो अपनी जो नागरिकता है भारत की उसको त्याग रहा है। लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है क्या, अगर वॉर का टाइम है, युद्ध का समय है, तो उसको क्या गवर्नमेंट क्या विदहोल्ड कर सकती है उसकी एप्लीकेशन को। उस समय उसको भाई एकदम से वो नहीं कह सकती कि तुम्हारा ये क्या बोलते हैं रिनाउंस कर दिया गया है क्या, ये प्रोसेस जो है तुम्हारी CITIZENSHIP की उसको तुम त्याग सकते हो आराम से। नहीं, अगर वॉर का टाइम है तो विदहोल्ड कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट। और एक और चीज इसमें ध्यान रखनी है, दूसरी बात, इफ एनीवन कोई जो त्याग दे रहा है अपनी CITIZENSHIP खुद से, है ना, तो उसका जो माइनर सिटीजन है, मतलब उसका जो माइनर चाइल्ड है ना, तो उसकी CITIZENSHIP भी क्या रहेगी, वो भी ऑटोमेटिकली समाप्त हो जाएगी। लेकिन इसमें एक चीज और है, समाप्त तो हो जाएगी, लेकिन जब वो उसका चाइल्ड, माइनर चाइल्ड, जब वो 18 साल का होगा, अगर वो अप्लाई करता है, ठीक है ना, अप्लाई करता है 18 साल का होने पे, तो उसको दोबारा से उसकी CITIZENSHIP मिल जाएगी, मतलब इंडिया की CITIZENSHIP उसको दे दी जाएगी। सो ये रही एक छोटी सी बात है रिनाउंसिएशन, कुछ नहीं है, अगर वो त्याग रहा है तो ठीक है, अपनी स्वतः उसकी इच्छा है, वो ठीक है नहीं रहना चाहता है, ठीक है, तो उसको अप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट जो है वो क्या करेगी भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट वो अगर वॉर का टाइम है तो उसको नहीं त्यागने देगी। लेकिन ये इतना ईजी नहीं है ऐसे कोई भी एकदम से त्याग दे, ठीक है। दूसरा है टर्मिनेशन। टर्मिनेशन मीन्स समाप्त कर दिया जाएगा। जैसे when someone attain other country citizenship, जैसे कि अगर एग्जांपल लूं, मैंने पहले बताया अक्षय कुमार, ठीक है, कनाडा की CITIZENSHIP ले ली उसने, तो ऑटोमेटिकली क्या होगी, उसकी जो CITIZENSHIP है वो खत्म। आलिया भट्ट लंदन की, ठीक है ना, ब्रिटेन की ले ली, तो उसकी भारतीय नागरिकता क्या है वो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे क्या ऑटोमेटिकली उसको सस्पेंड खत्म कर दिया जाएगा, टर्मिनेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये रही। अब डेप्रीवेशन जो इंपॉर्टेंट पार्ट है इसको थोड़ा सा ध्यान से देखें। देखिए डेप्रीवेशन में क्या कंपलसरी टर्मिनेशन करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। क्यों करती है? अगर वो पाया गया क्या ही ऑब्टेन्ड citizenship बाय फ्रॉड, अगर जो नागरिकता उसने कैसे ले ली हो बाई फ्रॉड सर्टिफिकेट, कोई फ्रॉड करके उसने भारत की नागरिकता ले ली हो, तो अगर वो पाया गया तो सीधा सीधा उसको डेप्रीवेशन के द्वारा टर्मिनेट, मतलब सीधा सीधा कहने का मतलब कंपलसरी उसको कर ही देगी खत्म उसकी नागरिकता को। अगला क्या है, citizenship shows disloyalty to constitution of India, मतलब भारत के संविधान के प्रति क्या वो लॉयल नहीं है, डिसलॉयल्टी कहीं ना कहीं शो कर रहा है, वो नागरिक बन गया है लेकिन उसको भारत के संविधान की कोई कदर नहीं है, डेट मींस वो क्या सीधा सीधा उसको क्या कर दिया जाएगा, उसको भी डेप्रिवेट कर दिया जाएगा, उसको भारत की नागरिकता से निष्कासित हटा दिया जाएगा, बस खत्म कर दी जाएगी। अगला है अनलॉफुली ट्रेडेड और communicated with enemy during war, मतलब जो भी कानूनी तरीका है उस प्रकार से वो ट्रेडिंग वगैरह नहीं कर रहा है और युद्ध का समय है तो कम्युनिकेट कर रहा है, खासकर से किससे, हमारे जो एनिमी है उससे, तो ये भी केस है क्या उसकी टर्मिनेट कर दी जाएगी कंपलसरी, उसकी नागरिकता को खत्म कर दिया जाएगा। फिर आफ्टर नेचुरलाइजेशन और रजिस्ट्रेशन, देखिए हमने पहले पढ़ा था नेचुरलाइजेशन हो गया, रजिस्ट्रेशन के द्वारा नागरिकता उसको मिल गई, लेकिन मिलने के बाद ध्यान रखना उसको सपोज लाइक वो गया कोई कंट्री में, कोई क्राइम लाइक उसने कर दिया, उसको दो साल की सजा हो गई और वो पांच साल के भीतर, मैं ये क्या कह रहा हूँ, पांच साल के भीतर उसको नागरिकता मिली है रजिस्ट्रेशन से या नेचुरलाइजेशन से, अब वो उसी पांच साल के भीतर उसको दो साल की सजा हो जाती है, तो उसकी नागरिकता क्या होगी, रद्द हो जाएगी। ध्यान रखना उस समय भी उसकी नागरिकता रद्द कर दिया जा सकती है बाय डेप्रिवेशन से। एक और है residing outside India for more than seven year, मतलब भारत से वो बाहर ही रह रहा है सात साल से ज्यादा, तो उस केस में भी क्या रहेगा, उसकी नागरिकता को रद्द कर दिया जाएगा। तो देखिए छोटे से पॉइंट थे, हमें कई बार अटक जाते हैं, बस ध्यान रखना रिनाउंसिएशन, टर्मिनेशन और डेप्रिवेशन में क्या फर्क है। खुद से त्याग रहा है, यहाँ पे कहीं और की ले रहा है क्या, अगर नागरिकता तो वो ऑटोमेटिकली क्या होगी, कैंसिल हो जाएगी। और डेप्रीवेशन में कंपलसरी है भाई, हटाई देगा, ठीक है। सो हमने ये पढ़ लिया। हमारा देखिए हमने जो 5 6 7 8 ये आर्टिकल्स थे, ठीक है ना, उसके बाद, अ, 9 10 11 उनको भी कवर करा। उसके बाद कैसे वो अटेंड कर सकते हैं, अ, नागरिकता, ठीक है ना, उसको देखा हमने। उसके बाद लॉस ऑफ CITIZENSHIP क्या है उसको देखा, ठीक है। अब जो यहाँ पे एक आसाम अकॉर्ड मैंने पहले ही बताया, सिंगल CITIZENSHIP और, उम, ओवरसीज CITIZENSHIP, इनको हम एक सेपरेट क्लास में देखेंगे जब मैं लेके आऊंगा इसके बाद, ठीक है। सो प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए और आगे हम बहुत जल्दी मिलते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।